हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? तो आज हम इश्यू ऑफ शेयर के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो एग्जामिनेशन 2021 के BOARD एग्जामिनेशन में पूछे जा सकते हैं वो हम सारे के सारे डिस्कस कर लेते हैं। उम्मीद है आपने क्लास company accounts जो आपका पार्ट 2 है, जो कवर करता है क्लास BOARD के एग्जामिनेशन में 20 मार्क्स का, उसकी आपने प्रिपरेशन कर ली होगी और जो भी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस चैप्टर में आते हैं आपने उसकी भी प्रिपरेशन करी होगी। तो ये टारगेट लेके चलो कि इस मैं आपको 15 क्वेश्चन बताने वाला हूं, तो आप लोग कमेंट करके मुझे बताना कि आउट ऑफ 15 कितने क्वेश्चन आप सबके करेक्ट थे। तो चलो एक एक करके क्वेश्चन शुरू करते हैं। और मैं बता दूं आपको, ऐसे ही क्लास एमसीक्यू सीरीज चालू करी हमने हर एक चैप्टर के लिए, चाहे वो अकाउंट्स हो, चाहे वो इको हो, चाहे वो business studies हो, accountancy में चैप्टर वाइज वीडियो आपको प्लेलिस्ट के अंदर मिल जाएगा, प्लस एमसीक्यूज चैप्टर वाइज आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी क्लास पिन कर दूंगा, वहां से आप जाके चेक कर सकते हो, ठीक है। कमेंट में भी क्लास आपको वो मिल जाएगा। पहला क्वेश्चन, जरा इसको पढ़ो और आंसर बताओ क्लास क्या होगा। Premium on issue of share can be use for. आप सबको पता है जब COMPANY शेयर्स को इशू करती है तो वो शेयर्स को पार पे भी इशू कर सकती है और COMPANY शेयर्स को प्रीमियम पे भी इशू कर सकती है। अगर COMPANY एक्स्ट्रा पैसे में फेस वैल्यू से ऊपर अमाउंट में अगर शेयर इशू करती है तो उसको बोलते हैं सिक्योरिटीज प्रीमियम रिजर्व। आप सब लोगों ने एंट्रीज में इसको क्रेडिट भी किया होगा टू सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व, हालांकि फॉरफीचर की एंट्री में आप इसको डेबिट करते हो। सवाल मेरा यह है आपसे, इसे सिक्योरिटीज क्यों कहा जाता है, इस प्रीमियम को सिक्योरिटी क्यों कहा जाता है? क्योंकि क्लास इस पैसे को कुछ खास काम में ही इस्तेमाल किया जा सकता है, आप हर जगह इस पैसे का इस्तेमाल नहीं कर सकते, इसीलिए इस प्रीमियम को कहा जाता है सिक्योरिटीज प्रीमियम रिजर्व। और वो खास काम कौन-कौन से हैं, तो लिखा है कि premium on issue of share can be use for issue of fully paid bonus share. यहां क्या लिखा है, पार्टली पेड लिखा है, जबकि हम कौन से बोनस शेयर इशू करते हैं, फुल्ली पेड, तो ऑप्शन गलत हो गया। Writing off loss incurred during their class, साल का जो लॉस होता है उसको हम राइट ऑफ नहीं करते, loss on issue of debentures को राइट ऑफ करने के लिए करते हैं। डिस्काउंट और loss on issue of debenture, ये बिल्कुल करेक्ट है। राइट ऑफ पास्ट लॉसेस, पुराने लॉस को भी हम राइट ऑफ नहीं करते इससे, क्लियर है। प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस को राइट ऑफ करते हैं। Fully paid bonus share, buyback of own share, discount on issue और loss on issue of debentures, इन चीजों के लिए ही इस प्रीमियम के पैसे को यूज किया जाता है। आई होप कि आपका आंसर करेक्ट हो। State Whether the following statement is true or false. Securities premium reserve can be used for writing of preliminary expenses. Plus preliminary expenses का मतलब आप ये कह सकते हो शेयर्स को इशू करने के लिए जो एक्सपेंस होता है उसको बोलते हैं प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस, या बिजनेस को स्टैब्लिश करने के लिए जो एक्सपेंस किया जाता है स्टार्टिंग में, दैट इज प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस। तो ये जो प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस है इसको राइट ऑफ करने के लिए सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व का यूज किया जाता है। तो बिल्कुल सही है, इस प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस का राइट ऑफ करने के लिए हम लोग सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व का इस्तेमाल करते हैं। The statement is true. चलो एक न्यूमेरिकल है छोटा सा, आप मुझे बता दो। On a share of rupees twenty, share है बीस रुपए का, इश्यू हुआ है चार रुपए प्रीमियम पे, तो शेयर कितने का क्लास हो गया? शेयर हो गया ट्वेंटी फोर का। On which sixteen including premium is called, सोलह मंगवाया गया है, चार प्रीमियम है, तो मुझे बताओ फेस वैल्यू कितनी होगी? चार प्रीमियम है तो फेस वैल्यू होगी बारह, ये पैसा मंगवाया गया है। टेन इंक्लूडिंग प्रीमियम पेड, दस इंक्लूडिंग प्रीमियम, तो चार रुपए प्रीमियम है, छह रुपए फेस वैल्यू, वो पेड कर दिया। Is forfeited the shares capital account will be debited by. तो क्लास ये उसने पे कर दिया, तो कितने रुपए पे नहीं किया? टोटल सोलह है, छह रुपए उसने पे नहीं किया। तो क्वेश्चन बोल रहा है कि share capital किससे डेबिट होगा। मैं बता दूं आपको, फॉर वैसे तो आंसर बहुत सिंपल है, जितने रुपए फेस वैल्यू का होता है, मान लो कि आप फॉरफीचर की एंट्री पास करोगे तो share capital account debit, premium दे दिया है तो इसे इग्नोर करना है, टू शेयर फॉरफिटेड और टू शेयर अनपेड कॉल। तो अनपेड कितना है? छह रुपए। अगर प्रीमियम दे दिया है क्लास तो आपने इस प्रीमियम को इग्नोर करना होता है और ये आएगा सिक्स। और share capital में हमेशा ध्यान रखना, share capital में हमेशा आता है कॉल्ड अप फेस वैल्यू। आप क्लास मेरी फॉरफीचर की जो वीडियो है उसको जरूर देख लें डिटेल में। आप पहले चैप्टर खत्म करना फिर इसको बनाना क्लास। तो चैप्टर खत्म करके आप इसे बनाओगे तो बहुत बेहतर समझ आएगा, बट फिलहाल आप ट्राई जरूर करो एंड तक कि कितना आपको आता है कितना नहीं। आउट ऑफ फिफ्टीन आप कितना स्कोर कर पाते हो, टेन से ऊपर जा पाते हो कि नहीं, ये चीज़ क्लास आप चेक कर लेना। तो share capital में हमेशा आता है कॉल्ड अप फेस वैल्यू, सोलह नहीं आएगा, सोलह के अंदर तो प्रीमियम भी है ना, कॉल्ड अप फेस वैल्यू। तो मंगवाया गया है क्लास कितना आपको सिक्सटीन पर फेस वैल्यू ट्वेल्व है, तो यहाँ पे आएगा बारह रुपए। तो सही ऑप्शन जो है ऑप्शन नंबर बी इसका correct. Next, fill the blanks with appropriate words. Share issue to promoters in lieu of their services are categorized as share issue for. Class मेरी बात समझना, जब company प्रमोटर को शेयर इशू करती है, सर प्रमोटर कौन होता है? जिन्होंने पहले, जिनके मन में, क्लास सुनना मेरी बात, जिनके मन में company बनाने का आइडिया पहली बार आया, रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड इतनी बड़ी company है, तो भैया आज ही तो ये बड़ी company है, कभी तो इसकी शुरुआत जीरो से हुई होगी, समझ रहे हो बात को? तो कभी तो ये बिल्कुल छोटा सा होगा। तो उस सिचुएशन में किसके मन में आया था कि हमें रिलायंस बनाना है?
उस इंसान को क्या बोलते हैं? प्रमोटर, जिसने बिजनेस को प्रमोट किया। तो कंपनी उसकी मेहनत को देखते हुए कि उसने भैया बिजनेस को प्रमोट किया है, हमारे ऑर्गेनाइजेशन को प्रमोट किया है, तो उसकी मेहनत को देखते हुए उसे कुछ शेयर फ्री में दे देती है। समझ रहे हो बात? कुछ शेयर फ्री में दे देती है और इसीलिए इस टॉपिक को कहा जाता है issue of share consideration other than cash, consideration other than cash. Company उनको शेयर तो इशू कर रही है, लेकिन बदले में क्या ले रही है? उनकी मेहनत, उनकी सर्विस। तो इस प्रमोटर को जब शेयर इशू करते हैं तो इसकी एंट्री होती है कंसिडरेशन अदर देन कैश। इसकी क्लास जनरल एंट्री भी होती है और इसकी एंट्री होती है share incorporation expense account debit to promoters और फिर promoters account debit to equity या प्रेफरेंस share capital. तो ये आपने ध्यान रखना है कि शेयर्स प्रमोटर को इशू करने की एंट्री क्या होती है और ये टॉपिक, ठीक है। तो ये फिल द ब्लैंक्स तो हो गया हमारा complete. If the share of rupees ten, एक शेयर है जो कितने का है? दस रुपए का, इशू एट प्रीमियम टू, तो शेयर कितने का हो गया क्लास? बारह का। Full amount has been called and eight including premium paid, eight including premium, तो प्रीमियम तो दो का है, ये दे दिया, मंगवाया गया पूरा पैसा है ना, मतलब पूरा पैसा मंगवाया गया, आठ रुपए दे दिया, तो यानी कि चार रुपए अभी भी उसने नहीं दिया है। तो पूछा क्या है क्वेश्चन में, is forfeited, the share capital account will be debited with, तो मैं आपको पहले ही बता चुका हूं, share capital हमेशा कॉल्ड अप फेस वैल्यू से डेबिट होगा। किससे? कॉल्ड अप फेस वैल्यू। तो इस क्वेश्चन की फेस वैल्यू दस है और पूरा दस ही मंगवाया गया है। कभी भी बारह तो गलती से मत लिखना, वो फेस वैल्यू नहीं है, वो इंक्लूडिंग प्रीमियम है, वो इश्यूइंग प्राइस है। तो शेयर कितने का है क्लास? दस का, और दस ही मंगवाया गया है, share capital दस। मैं आप लोगों की सहमति के लिए एंट्री बता देता हूँ। शेयर फॉरफिट जब्त कर लिया छः, आठ क्यों नहीं लिखा क्लास? क्योंकि हम प्रीमियम को इग्नोर करते हैं। और जो अनपेड कॉल्स है और कॉल्स इन एरियर है वो चार रुपए का है। देखो डेबिट और क्रेडिट जो है वो आपको बिल्कुल मैच करेगा। तो आप बता दो कौन सा ऑप्शन करेक्ट है? Share capital B option correct. If the discount on reissue of share is less, अगर आपने डिस्काउंट दिया है क्लास मान लो तीन रुपए का और जब्त कर लिया था सात रुपए, आपने एक शेयर होल्डर से सात रुपए जब्त कर लिया, फॉरफिट कर लिया और उन्हीं शेयर्स को किसी और को इशू कर दिया तीन रुपए डिस्काउंट में, तो ये जो फालतू बच रहा है चार रुपए, इसको कहाँ ट्रांसफर करते हैं क्लास? कैपिटल रिजर्व में। और एंट्री क्या होती है? एंट्री होती है share forfeited to capital reserve. तो क्वेश्चन पूछ क्या रहा है कि जो सरप्लस अमाउंट है वो कहाँ ट्रांसफर होगा? चेक करो क्लास कहाँ ट्रांसफर होगा, कैपिटल रिजर्व सिक्स का ऑप्शन नंबर ए जो है वो करेक्ट।
On an equity shares of rupees 20, on an equity shares of rupees 20, the company called up 16 but 14 has been received. Company ने मंगवाया गया है 16 रुपए, लेकिन रिसीव कितना हुआ है 14, तो कितना रिसीव नहीं हुआ 2 रुपए। मंगवाया कितना गया है 16, तो कॉल्ड अप फेस वैल्यू कितनी है क्लास 16, तो share capital account is credited by. तो अब क्वेश्चन ये कह रहा है कि इक्विटी share capital अकाउंट जो क्रेडिट होगा वो कितने से क्रेडिट होगा। एक क्वेश्चन दोबारा रिपीट करते हैं, क्या लिखा है, on an equity shares of rupees 20 the company called up 16, company ने 16 रुपए मंगवाया गया है, but 14 has been received by the company, मंगवाया गया 16 और मिला कितना है क्लास 14। तो जब मंगवाते हैं हम लोग एंट्री, तो मंगवाने की एंट्री क्या होती है, share final call account debit to share capital. तो कॉल तो 16 से ही मंगवाया जाएगा, मिला है 14 रुपए, तो 14 रुपए तो आएगा बैंक में, पर मंगवाया गया 16 से, तो कॉल्ड अप share capital कितना होगा क्लास 16। और एक बात बता दूं, ये कोई फॉरफीचर नहीं है, ये नॉर्मल क्वेश्चन है, तो यहाँ पे हम फॉरफीचर की बात नहीं करेंगे, यहाँ बात करेंगे कॉल्स इन एरियर की। कॉल्स इन एरियर कहीं लिखा नहीं कि फॉरफिट है, तो हम सिंपल है, आप नॉर्मल क्वेश्चन है, मान लो 16 रुपए का शेयर है, 14 रुपए दिया है, तो मंगवाओगे तो 16 से ना, और share capital में हमेशा क्या आता है फेस वैल्यू, तो वहां पे फेस वैल्यू 16 है। State whether the following statement is true और false. A company at it discretion, अपनी इच्छा से चाहे या ना चाहे नोट्स टू अकाउंट को बैलेंस शीट में बना सकती है, नहीं बना सकती। आप सबको पता होना चाहिए नोट्स टू अकाउंट जो है वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट का एक हिस्सा है और हर कंपनी को नोट्स टू अकाउंट बनाना जरूरी है। जो बैलेंस शीट का फॉर्मेट है उसमें करंट ईयर, प्रीवियस ईयर, यहाँ पे कॉलम आता है नोट्स टू अकाउंट, यहाँ आता है पर्टिकुलर्स। पहले में आता है लाइबिलिटीज, दूसरे में आता है एसेट और उनकी होती है टोटलिंग। ये फॉर्मेट किसी भी कंपनी का क्लास बनता है नए स्केड्यूल के अकॉर्डिंग। तो अब इस सिचुएशन में ये जो नोट्स टू अकाउंट है इसे बनाना मैंडेटरी है, हर कंपनी को इस नोट्स टू अकाउंट्स को बनाना ही पड़ेगा। तो जो स्टेटमेंट था क्लास वहां पे, वो क्या स्टेटमेंट है क्लास, अपनी इच्छा से नहीं, फॉल्स, आपको बनाना पड़ेगा। ग्रीन लिमिटेड अलॉट किया है, चलो क्वेश्चन शुरू करो, वीडियो पॉज करो, अपने आप करके देखो, फिर मैं तो कराऊंगा ही आपको। ग्रीन लिमिटेड ने अलॉट किया है 10,000 equity shares to the application of 14, यानी जिन्होंने अप्लाई किया है 14 के लिए कंपनी ने उनको अलॉट कर दिया 10,000, 14,000 मांगे तो 10,000 अलॉट कर दिया। प्रोराटा बेसिस आप सबको पता होगा, प्रोराटा अलॉटमेंट, हम सारा रिजेक्ट नहीं करते और सारा अलॉट भी नहीं करते, एक प्रपोर्शनेट हम लोग अलॉटमेंट करते हैं। The amount payable on application is rupees 2, एप्लीकेशन दो रुपए का है। मोहन ने अप्लाई किया है, ध्यान रखना, मोहन ने अप्लाई किया है 420 शेयर के लिए। The number of shares allotted and amount carry forward for the adjustment against allotment money due from Mohan are. तो सबसे पहले तो आप यही बता दो कि मोहन को अलॉट कितने होंगे। क्लास समझना बात को। If applied 14,000 then allotted 10,000। अगर कोई 14,000 की एप्लीकेशन देता है तो हम अलॉट कितना करते हैं class 10,000। Similarly if applied, उसी तरीके से अगर कोई अप्लाई करता है, अगर कोई अप्लाई करता है 420 शेयर्स के लिए, then allotted 10,000 upon 14,000। अगर 14,000 पे 10,000 दिया जा रहा है तो 420 को कितना दिया जाएगा, ये आपने क्लास बताना है। तो कैलकुलेशन बहुत सिंपल है। 10,000 को आप डिवाइड दे दो 14,000 से इंटू 420, तो ये आ रहा है क्लास आपका 300 शेयर्स। तो यानी इनको 300 शेयर जो है अलॉट आपने किया होगा। तो यहाँ से देख के तो ये ऑप्शन मुझे करेक्ट लग रहा है डी। अब एक टेबल जो हम लोग बना लेते हैं कि अप्लाई कितने के लिए किया है क्लास 420 के लिए, और अलॉट कितना हुआ है क्लास 300। तो जो 420 शेयर्स हैं उन्होंने शुरू में देते वक्त, फॉर्म भरते वक्त 840 रुपये दे दिया होगा। देना चाहिए 300 इंटू दो, अगर आपके पास 300 शेयर है तो 300 इंटू दो छः सौ देना चाहिए आपको। तो जो आपने एक्स्ट्रा पैसे दे दिए वो अलॉटमेंट में एडजस्ट हो जाएगा 240 का। वैसे तो 300 आ गया, अगर आप कॉन्फिडेंट हो कि 300 सही है फिर तो आपका आंसर करेक्ट ही है। तो आप इस तरीके से चेक कर लेना ऑप्शंस को। ट्रू फॉल्स बताओ। Application money in excess of the allotment money, यानी कि जो एप्लीकेशन मनी है जो फालतू आ गई अलॉटमेंट मनी से, इज ऑलवेज ट्रांसफर टू। अगर मेरे पास 100 शेयर है, मांगे थे मैंने 200 शेयर्स, एप्लीकेशन मनी 2 रुपए का है, तो मैंने 200 शेयर्स जब मांगे तो 400 रुपए मैंने कंपनी को दे दिए, मिले कितने शेयर से मेरे को 100, तो मुझे देना कितना चाहिए था 200। तो ये जो मेरा फालतू अमाउंट कंपनी के पास 200 पहुंच गया वो हमेशा कॉल्स इन एडवांस में ही जाएगा। क्या क्लास स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है, क्योंकि कंपनी क्लास इसको रिफंड भी करती है, तो कंपनी इसको रिफंड करेगी तो अब ये क्लास वापस आएगा पैसा मेरे पास, मेरी अगली किस्त में एडजस्ट नहीं होगा। ओके, तो स्टेटमेंट क्या है क्लास, फॉल्स स्टेटमेंट है। 11 क्वेश्चन, चलो बनाओ क्वेश्चन को। स्टार लिमिटेड ने इशू किया है 10,000 equity shares of rupees 100 each at a premium of 20%। तो 100 का 20% होता है 120।
सौ रुपये फेस वैल्यू, बीस रुपये premium. Mamta who has been allotted two thousand shares did not pay the first and final call. First and final call कितने की है? पांच रुपए की ममता ने नहीं दिया है, मतलब बाकी सब तो दे दिया होगा उसने। टोटल अमाउंट है एक सौ बीस, सौ प्लस बीस, एक सौ पंद्रह दे दिया होगा उसने, बीस प्रीमियम और नाइन्टी फाइव, बीस प्रीमियम है और नाइन्टी फाइव का फेस वैल्यू। तो ये पूरा का पूरा हो गया सिनेरियो, क्वेश्चन का डेटा हमने बना लिया। On forfeiture of shares Mamta share amount debited to SPR. तो उसने ये नहीं दिया, ये अमाउंट उसने पे कर दिया है। तो बताओ क्लास कि जो ममता का शेयर अमाउंट है debited to security premium reserve account will be, amount कितना आएगा? ट्राई करो क्लास अपने आप और बताने की कोशिश करो क्या पूछ रहा है। और ममता के पास शेयर कितने हैं क्लास? दो हजार। दस हजार इक्विटी शेयर इशू हुआ है, सौ का एक है, बीस परसेंट प्रीमियम। ममता के पास जो अलॉट है वो दो हजार शेयर्स अलॉट है। Did not pay the final first and final call of five per share, rupees five per share. तो फर्स्ट और फाइनल कॉल जो है पांच रुपए की वो नहीं दी है। शेयर है सौ, बीस प्रीमियम, तो शेयर हो गया एक सौ बीस का, पांच नहीं दिया मतलब एक सौ पंद्रह रुपए वो दे चुका है, दे चुकी है। On forfeiture of Mamta share, जब ममता के शेयर फॉरफिट करेंगे तो एंट्री क्या होगी फॉरफिट की? Share capital account debit to share forfeit to share first and final call. ये पांच का नहीं दिया, फॉरफिट के लिए नाइन्टी फाइव, फेस वैल्यू हंड्रेड। तो पूछा क्या है क्वेश्चन में? Mamta share amount debited to security premium reserve. Class देखो सिक्योरिटी रिजर्व में कुछ भी डेबिट नहीं होगा, ऑप्शन डी नील है। क्यों? क्योंकि सारा प्रीमियम दे दिया उसने। जब उसने प्रीमियम दे ही दिया है तो हम एसपीआर में डेबिट इसको नहीं करेंगे। अब बच्चे बोलेंगे सर आपको कैसे पता चला प्रीमियम जो है वो ऊपर वाले में है? बच्चों प्रीमियम है बीस रुपए का, तो पांच के अंदर तो बीस होगा नहीं, तो जाहिर सी बात है एक सौ पंद्रह के अंदर ही बीस होगा, तो इसलिए प्रीमियम यहाँ पे लेंगे हम। ओके, मोहर लिमिटेड ने फॉरफिट किया है एक सौ साठ शेयर दस का एक on which the holder has paid only the application money two per share. Out of this forty share reissue to Gaurav, fully paid nine, the gain on reissue. आपने बताना है क्लास की जो रीइश्यू पे गेन है वो कितना है, ठीक है।
ट्राई करो क्लास अपने आप, ट्राई करो और जल्दी बताओ क्लास की क्या होगा इसका आंसर। फॉरफिट किए हैं 160 शेयर, 10 का एक, ओनली एप्लीकेशन, सिर्फ एप्लीकेशन जो है 2 रुपए का वो दिया है, शेयर 10 का एक है यानी 8 रुपए नहीं दिया है। आगे बात समझ। आउट ऑफ दीज पहले फॉरफिट कर लो 160 शेयर को, फॉरफिट करेंगे, share forfeit account debit, sorry share capital account debit. मैं आपको शॉर्टकट भी सिखाऊंगा अभी, वो देख लेना एक बार। Share capital account debit to share forfeit to share unpaid, 8 2 और 10, कितने शेयर्स हैं? 160, तो 1600, 320, और जब आप माइनस कर दोगे मतलब कि 160 को 8 से मल्टीप्लाई करोगे 16 8, तो 16 8 से कितना होता है क्लास? 128। 40 जो है वो रीइशू किए गौरव को 9 रुपए में, 160 में से 40 जो है 9, 9 मतलब 10 माइनस 1, तो बैंक में 9, डिस्काउंट जो है वो 1 रुपए का है, तो share capital में आएगा 10, 40 है, 360, 40 और 400। आखिरी एंट्री है शेयर फॉरफिट टू कैपिटलिज्म। तो कितना पड़ा है फॉरफिट में? 320, लेकिन ये 160 शेयर के लिए, 160 शेयर के लिए 320 है, तो 40 शेयर के लिए कितना होगा? इसको इस तरह से निकालेंगे, 320 अगर 160 शेयर के लिए है तो 40 शेयर के लिए कितना अमाउंट बनेगा, ये आपने क्लास पता करना है। तो आप इसे सॉल्व करोगे तो ये आएगा 40 4 80, तो यानी कि 80 रुपीस आपके पास पड़ा हुआ है 40 शेयर्स के लिए, जिस 80 में से आपने डिस्काउंट कितने का दे दिया यहाँ पे? 40 का, तो 40 रुपए कैपिटलिज्म में आएगा। बच्चों देखो, अगर आप फर्स्ट टाइम इसको देख रहे हो तो ये बिल्कुल ऑब्वियस है कि आपको समझ नहीं आएगा, क्योंकि आपको पूरा चैप्टर पढ़ना पड़ेगा, डिटेल में समझना पड़ेगा कंपनी को। और company account issue of share अकेला जो है लगभग 10 मार्क्स तक का तो इशू ऑफ शेयर अकेला है, 10 टू 12 मार्क्स का समझ लो अकेला इशू ऑफ शेयर आएगा। डिबेंचर रिडेम्पशन मिलाकर 8 मार्क्स का आएगा या 6 मार्क्स का आएगा। तो यार इशू ऑफ शेयर चैप्टर को पूरा पढ़ोगे, मैंने करा रखा है पूरा प्लेलिस्ट में देखना, इशू ऑफ शेयर का पूरा वीडियो है लाइन बाय लाइन, 8-10 दिन लगेगा करने में अच्छे से, उसको बना के फिर ये चीज़ करोगे ना तो समझ आएगा। तो आंसर है 40, तो गेन ऑन रीइशू जो है वो 40 रुपीज़ का, ऑप्शन सी जो है वो करेक्ट। चेक करो नेक्स्ट क्वेश्चन।
If a shareholder does not pay his due on allotment, तो अलॉटमेंट का अगर उसने पैसा नहीं दिया, for the amount due there will be a, तो अगर पैसे दे देता है तो एंट्री क्या पास करते हैं? कोई भी अलॉटमेंट का पैसा मिलता है तो एंट्री क्या पास होती है? Bank to share allotment. तो अगर उसने नहीं दिया अलॉटमेंट का पैसा, तो यानी कि अगर दे देता था तो हम उसे क्रेडिट करते थे, नहीं दिया तो क्या डेबिट है, और जब वो देगा तो क्या होगा? क्रेडिट। तो आप चेक करो डेबिट बैलेंस कोई ऑप्शन, तो ये तो कट गया, फॉरफीचर का नहीं, डेबिट बैलेंस किसका होगा? अलॉटमेंट का। 13 का ऑप्शन में बी करेक्ट है। सही है गलत बताना है। जो फॉरफिट हुए हैं शेयर्स उनका रीइशू कंपलसरी है, मतलब जो आपने शेयर कैंसिल किया उनको दोबारा बेचना कंपलसरी है। भैया नहीं बिकेंगे तो क्या कर लोगे आप? शेयर्स को आपने फॉरफिट किया, कैंसिल किया, वो नहीं बिक रहे तो आप क्या कर सकते हो उसमें? कुछ नहीं कर सकते। जो शेयर फॉरफिट हुए हैं क्लास, उनकी रीइश्यू जो करना है वो जरूरी नहीं है, अगर नहीं होते तो आप नहीं करोगे, तो फॉल्स स्टेटमेंट है। लास्ट क्वेश्चन है क्लास, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। आपको बताना है कि calls in arrear shown in the balance sheet, how calls in arrear shown in the balance sheet. Class calls in कहां पे शो होता है? सब्सक्राइब share capital में से हम लोग माइनस कर देते हैं कॉल्स इन एरियर के अमाउंट को, तो उसका आंसर जो होगा वो क्या होगा? By way of deduction from subscribed share capital. तो ये आंसर हो गया। आज के दिन का जो क्वेश्चन है, जो आप सबको कमेंट में बताना है मुझे, तो वो क्वेश्चन ये है कि जो कॉल्स इन एडवांस है वो कहाँ शो होता है, कॉल्स इन एडवांस की पोजीशन कहाँ है, वो बैलेंस शीट में कहाँ शो होता है, ये आप सबको कमेंट करके बताना है ईमानदारी से। और, और मुझे ये भी बताना है कि आउट ऑफ 15 आपकी कितने मार्क्स आए। वीडियो अच्छी लगी क्लास लाइक करना। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग मिलते हैं एक नए चैप्टर के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।